Welcome friends, welcome to this new episode in ray optics. Okay, आज हम पढ़ेंगे SPHERICAL MIRRORS। SPHERICAL MIRRORS की हम बेसिक जानकारी लेंगे, ठीक है। जैसा कि आपको इसी वर्ड से पता, पता चल रहा है कि स्फेरिकल का मतलब कहीं ना कहीं एक स्फेयर पिक्चर में आएगा। तो हम शुरुआत करते हैं कि SPHERICAL MIRRORS कैसे बनते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम एक बहुत पतला एक हॉलो, एक थिन हॉलो स्फेयर ले लेते हैं। दिख रहा है ऐसा ग्लास का बना हुआ, मान लो प्लेन मिरर आपने पढ़ ही लिया है, अब SPHERICAL MIRRORS पढ़ते हैं। तो ये एक थिन हॉलो स्फेयर है और मान लो ग्लास का बना हुआ। इस स्फेयर का सेंटर है सी, ठीक है, और इसकी रेडियस है आर। ओके, अब हम क्या करते हैं, हम इस स्फेयर को एक प्लेन सेक्शन में ऐसे काट देते हैं। कोई दिक्कत? बिल्कुल ऐसे प्लेन काट दिया। तो इसका अगर आप इस साइड से सेक्शन देखेंगे तो वो भी एक सर्किल जैसा दिखेगा। इस साइड से देखेंगे तो ऐसे छोटा सा इतनी साइज का, मतलब इतने साइज का एक सर्किल जैसा दिखेगा। इस साइड से अगर देखो, हमने इस स्फेयर को ऐसे काटा, अब हम अंदर से देखेंगे तो ऐसे हमको गोल गोल दिखेगा इस साइज का सर्किल। सिमिलरली एक हमने यहाँ काट दिया, इधर भी काट दिया, तो हमको इस साइड में भी, अब उतना हम लिख दिए हैं तो इसको मिटा देते हैं, हॉलो स्फेयर ग्लास।
अगर हम इस साइड में भी काट दें तो आप, जब आप इस साइड से देखोगे तो आपको ऐसा एक सर्कुलर मिलेगा छोटा सा। अगर आप इसे देखो ना तो आपको सर्किल टाइप का कटा हुआ हिस्सा दिखेगा। मतलब ऐसे काटो फिर देखोगे ऐसे तो ऐसा ही यहाँ पर भी एक सर्किल टाइप का मिलेगा। समझ में आ गया ना? तो इनको हम मिटा देते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ बताने के लिए था। ज़रा इस वाले हिस्से को देखो, केवल इस वाले हिस्से को, तो हम बाकी स्फेयर मिटा देते हैं, लेकिन इसी को नहीं मिटाएंगे। देखो, करेक्ट, ये जो पार्ट हमको जो मिले दोनों, ये ओरिजिनल उसी स्फेयर का हिस्सा है। तो ये जो कर्वेचर जो मिले, यानी जो कर्व्ड जो पार्ट जो मिले, ये अपने उसी ओरिजिनल स्फेयर का हिस्सा है जिससे ये काट के बनाए गए हैं। तो ये जो सी है, सी यानी ओरिजिनल स्फेयर का जो सेंटर, इस, इस सी को बोलेंगे C is centre of curvature of these parts, these arc parts. अब ये आर्क जैसे लग रहे हैं, दिख रहा है ना आपको? और इनके सेंट, इनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर वही होगी जो, जो जिनसे, जिन, ज-, मतलब इस, ये दोनों है ना, इनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर आर वही है जिस स्फेयर से ओरिजिनली ये बने हैं। तो radius of curvature of these parts कितनी निकलेगी? वही आर, अपने पुराने वाले ओरिजिनल स्फेयर की रेडियस। और ये जो रेडियस आप डालेंगे यहाँ से, वो हमेशा परपेंडिकुलर होगी सरफेस पे। ये आप जानते हैं कि किसी स्फेयर के सेंटर से अगर आप सरफेस को मिलाएं सीधे, यानी एज ए रेडियस, तो वो सरफेस पर परपेंडिकुलर होती है। समझ में आया? अब जरा इस साइड वाले को देखो, नंबर वन पार्ट को, केवल इसको, इसका नाम देते हैं ए बी, बीच में कहीं नाम, और एक ये नाम सी। ये पार्ट नंबर टू है। इसका नाम दे देते हैं डी ई एंड एफ। कोई दिक्कत? मतलब ये डी ई एफ, ये ए बी सी। इस वाले हिस्से में हम क्या करते हैं, अंदर की ओर जो हिस्सा है उसको, उसको सिल्वर कर देते हैं। सिल्वर को बोलते हैं, मतलब सिल्वरिंग करना या पॉलिश करना, ऐसे ऐसे बोलते हैं। या अपने घर के में जो छोटे जो शीशे जो होते हैं जिनमें आप अपना चेहरा देखते हो, उसके पीछे देखना आपको सिल्वरिंग मिलेगी। तो इस पार्ट में ये जो उभरा हुआ हिस्सा है इसके बैक साइड में करते हैं, और इस साइड में क्या करते हैं, इस वाले पार्ट में इसके उभरे हुए हिस्से पे कर देते हैं पॉलिशिंग, पॉलिशिंग या सिल्वरिंग। तो इस टाइप का जो आपको मिला ऑब्जेक्ट, ये देख रहे हैं, ये, ये है कॉन्वेक्स मिरर। इसको इस टाइप के जिसमें, जिसमें उभरे हुए पार्ट पे पॉलिश ना होकर ये जो दबा हुआ पार्ट है उसमें पॉलिशिंग है या सिल्वरिंग है। और इस टाइप का जो आपको मिला ये स्ट्रक्चर जिसमें कि उभरे हुए साइड पे पॉलिशिंग है और ये जो दबा हुआ पार्ट है इसमें पॉलिशिंग नहीं है।
तो यहाँ पर मिरर का काम मतलब इस साइड से होगा, यानी रे यहाँ टक्कर मारेगी और रिफ्लेक्ट हो जाएगी ऐसे। और यहाँ पर पीछे सिल्वरिंग है, यानी रे पार नहीं कर पाएगी, तो रे ऐसे रिफ्लेक्ट होगी इसके इन साइड से। बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट बता रहे हैं। इसमें रे कॉन, कॉन्वेक्स साइड से यानी उभरे साइड से रिफ्लेक्ट होगी और इसमें कॉन्केव साइड से यानी दबी हुई साइड से रिफ्लेक्ट होगी, क्योंकि इसमें उभरी हुई साइड में सिल्वरिंग है और इसमें अंदर दबी हुई साइड में सिल्वरिंग है। तो इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स SPHERICAL MIRROR और इस टाइप के मिरर को बोलते हैं कॉन्केव SPHERICAL MIRROR। जिस ओरिजिनल स्फेयर से इनको काट के बनाया जाता है उसका सेंटर कहलाता है इस मिरर के का सेंटर ऑफ कर्वेचर, और उसी ओरिजिनल स्फेयर जिनसे काट के ये बनाया गया है या बनाए गए हैं दोनों, उनकी रेडियस, उसकी रेडियस कहलाती है इनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर। यानी आपको कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर कैसे बनते हैं ये पता चल गया, उनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर पता चल गई और उनका सेंटर ऑफ कर्वेचर पता चल गया। तो आप समझ गए कि कॉन्वेक्स साइड, कॉन्वेक्स जो मिरर होता है, कॉन्वेक्स SPHERICAL MIRROR, यानी जिसमें पॉलिशिंग दबे हुए हिस्से में होती है और जिसमें पॉलिशिंग दबे हुए हिस्से में होती है और उभरा हुआ हिस्सा में पॉलिशिंग नहीं होती है, इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर जो भी हो, इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है वो पॉलिशिंग साइड में होता है, यानी पॉलिश साइड की तरफ।
और जो कॉन्केव मिरर होता है, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कहाँ होता है? उसके, उसके मिरर साइड, उसके सिल्वरिंग साइड में नहीं होता है, उसकी दबे हुए हिस्से के सामने होता है, यानी इस टाइप, इस तरफ। कॉन्वेक्स जो मिरर होता है, इसमें इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है वो सिल्वरिंग साइड में होता है, यानी जिस ओर रिफ्लेक्शन होता है उस साइड वो नहीं पाया जाता है, पीछे होता है। देखो कॉन्वेक्स मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर पीछे है, सिल्वरिंग साइड में, जिस ओर पेंट कर देते हैं पीछे सिल्वरिंग कर देते हैं। और जो कॉन्केव जो मिरर होता है उसमें जिस ओर लाइट का रिफ्लेक्शन होता है, प्रोसेस मतलब लाइट के रिफ्लेक्शन वगैरह होते हैं, उसी साइड में, उसी साइड में सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, सिल्वरिंग के साइड में नहीं होता है। ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे चलें, समझ में आ गया ना? आगे चलें। बहुत थोड़ी जानकारी देंगे अभी हम आपको दोनों के बारे में, ताकि <clears throat> आप अच्छे से समझ जाओ। देखो, मान लो कि हमने दोनों सेम साइज के लिए, यानी सेम आर्क लेंथ के लिए मिरर, एक कॉन्वेक्स मिरर और एक कॉन्केव मिरर। देखो सेम आर्क साइज के, यानी सेम आर्क साइज के है ना। यहाँ पे देखो, पहले कॉन्वेक्स मिरर की ओर ध्यान दो, केवल इस मिरर की ओर ध्यान दो। इसमें लाइट कहाँ कहाँ से फॉल हो सकती है? यहाँ से फॉल हो सकती है, रिफ्लेक्ट हो सकती है इसे, यहाँ से आ सकती है, रिफ्लेक्ट हो सकती है, यहाँ से आ सकती है, रिफ्लेक्ट हो सकती है, बिल्कुल सीधे जा सकती है, उसी पाथ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगी। यहाँ से जा रही है लाइट, मान लो गिर रही है, रिफ्लेक्ट हो सकती है, यहाँ से गिर रही है, रिफ्लेक्ट हो जाएगी।
ऐसे रिफ्लेक्ट हो रही। तो कॉन्वेक्स मिरर को आप देख रहे हैं, इसका व्यू फील्ड बहुत बड़ा है, यानी कॉन्वेक्स मिरर पर बहुत वाइड रेंज से रेज गिरने की संभावना है, बहुत वाइड रेंज से, मतलब समझ रहे हो, मतलब इतना व्यू लगभग आ रहा है, मतलब बहुत बड़े एरिया का इसमें इमेज हम देख सकते हैं, मतलब चूंकि बहुत वाइड रेंज से इस पर रेज पड़ रही है। कॉनकेव मिरर में देखते हैं जरा, आप ये समझ गए ना। अब जरा कॉनकेव मिरर में देखते हैं तो सेम साइज का थोड़ा यहाँ बनाते हैं इसे, वही ये कॉनकेव मिरर है। इस पर ज़्यादा से ज़्यादा ये रे पड़ सकती है जो रिफ्लेक्ट हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है। मान लो पैर बिल्कुल बीच में गिरी तो वो अपने ही पाथ पे आ गई ऐसे। तो इसमें मैक्सिमम, इसमें रेज मतलब मान लो मैक्सिमम, मैक्सिमम मतलब इतना ही व्यू सामने आ रहा है, इतना ही व्यू फील्ड सामने आ रहा है। तो जो कॉनकेव मिरर होता है, यानी बीच में जो दबा रहता है मिरर और बाहर पॉलिशिंग होती है, इसका, इसका जो फील्ड होता है ना, व्यू फील्ड, व्यू फील्ड मतलब कितनी, कितनी जगह का इसमें इमेज बन सकता है, वो स्मॉल होता है। जबकि इसका फील्ड व्यू जो है वो लार्ज होता है। इसीलिए ये जो कॉन, कॉन्वेक्स जो मिरर होते हैं ना, जो बीच में उभरे और पीछे जो दबे, दबा एरिया उसमें पॉलिश, ये मिरर यूज किए जाते हैं जब कभी मोड़ होती ना सड़कों पर, बहुत शार्प मोड़, तो उस यहाँ जैसे शार्प मोड़ है, मान लो ये रोड जा रही है, यहाँ शार्प मोड़ है, रोड ऐसे जा रही है, तो यहाँ पर हम कॉन्वेक्स मिरर लगाते हैं। कौन सा मिरर लगाते हैं? Convex mirror. वो क्या करता है, वो बहुत दूर तक का जो फील्ड है वो वो अपने में इमेज बनाता है। तो हम यहीं से पर आकर जान जाते हैं कि उस तरफ कोई गाड़ी आ रही है कि नहीं आ रही है। मतलब बहुत बड़ा व्यू फील्ड होता है उसका, मतलब इतना बड़ा व्यू फील्ड इसमें आ गया। तो बहुत बड़े एरिया को मॉनिटर करने के लिए कॉन्वेक्स मिरर इस्तेमाल किए जाते हैं। कॉनकेव मिरर बड़े एरिया को कवर नहीं करते हैं। दुकानों में भी, जैसे खूब बड़ी कोई दुकान है ना, तो वहाँ भी जो दुकानदार होता है जनरली वो कॉन्वेक्स मिरर लगा लेता है। तो क्या होता है कि दुकान का एक बड़ा पोर्शन उसको उस ग्लास में दिखाई देता है, क्योंकि जो कॉन्वेक्स मिरर होता है वो बड़े व्यू फील्ड को कवर करता है, तो उसको अपनी दुकान का मेजर पोर्शन आसानी से दिखाई देता है। ठीक है, तो ये तो बहुत ही बेसिक हमने बताया कि SPHERICAL MIRROR कैसे बनते हैं, उसका वो दो टाइप के होते हैं वो भी बताया, उनके व्यू फील्ड में अंतर होता है कॉन्वेक्स और कॉनकेव मिरर। ठीक है, पॉलिशिंग का नेचर कैसे होता है, उनका सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है और वो कैसे लाई करता है। ठीक है, मिरर के जैसे कोई मिरर लिया जो आर्क फॉर्म में है, तो उसका जो मिडिल पॉइंट होता है ना, इसको बोलते हैं पोल। क्या बोलते हैं? पोल। जैसे ये मिरर है, ये आर्क है, तो उसका जो मिडिल पॉइंट होगा उसको बोलते हैं पोल। और, और पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर को जो मिलाने वाली जो लाइन होती है, मतलब पोल से इस मिरर का जो मिड पॉइंट है ना आर्क का पी, उसको बोलते हैं पोल। और पोल से अगर उस मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर को मिलाओ तो वो जो लाइन होती है, या इसको कह लो centre of curvature to pole को मिलाने वाली जो लाइन होती है, उसको बोलते हैं मिरर का प्रिंसिपल एक्सिस, मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस। ओके, मुख्य एक्सिस, मेन एक्सिस। समझ में आया? आई थिंक आपको बहुत बेसिक जानकारी जो चाहिए वो हमने दे दी है। अब हम इनके बारे में डिटेल से पढ़ना शुरू करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।